नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको आँखों के आसपास जमा कोलेस्ट्रॉल की समस्या को कम करने के लिए कुछ बहुत ही बेहतरीन घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाली हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है कि आँखों की ऊपर की जो त्वचा होती है वो पपड़ीदार सी नज़र आने लग जाती है, वहीं पलकों के आसपास छोटे-छोटे दाग, छोटी-छोटी फुंसियों जैसी दिखाई देने लग जाती हैं त्वचा पर। दोस्तों, दरअसल ये जो होती है ना, वो कोलेस्ट्रॉल होता है। आपके आंखों के पास त्वचा का इस प्रकार का हो जाना इस बात का संकेत होता है कि आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है। दोस्तों, जब चेहरे पर कोलेस्ट्रॉल जमा होने लग जाता है तो जाहिर सी बात है कि चेहरे में कुछ बदलाव भी नज़र आने लगते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। जब चेहरे पर कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लग जाता है तो आंखों के नीचे कोलेस्ट्रॉल जमा होने की समस्या आम होती है, जिसे डायस्लीपिडेमिया कहा जाता है। यह एलडीएल कोलेस्ट्रॉल होता है जो कि शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। आंखों के आसपास या फिर नीचे कोलेस्ट्रॉल जमा होने के कई कारण होते हैं, जैसे कि डायबिटीज़, लीवर संबंधी बीमारी, कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ जाना या फिर आनुवंशिक कारण भी हो सकते हैं। दोस्तों, आंखों के आसपास कोलेस्ट्रॉल जमा होने के कारण खूबसूरती भी कभी-कभी कम हो जाती है, इसलिए आप कुछ घरेलू उपायों का इस्तेमाल करके इसे कम कर सकते हैं। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, आंखों के पास जमा पपड़ी को हटाने के लिए जो लहसुन होता है ना, वो बहुत ही आसान और प्रभावी उपचार माना जाता है। इसके लिए आपको बहुत मेहनत नहीं करनी है, बस एक लहसुन की कली लीजिए और इसे छीलकर बीच से काट लीजिए। अब इसे अपनी आंखों के आसपास जहां भी त्वचा पर दाग या फिर दाने दिख रहे हैं ना, वहां थोड़ी देर रगड़िए। इससे आपको त्वचा पर थोड़ी सी जलन महसूस होगी, मगर उससे कोई समस्या नहीं है। दिन में दो से तीन बार ऐसा ज़रूर कीजिए, इससे धीरे-धीरे ये दाग गायब हो जाएंगे आपके। वहीं दोस्तों, केले के छिलके का प्रयोग करके भी आप आंखों पर जमा कोलेस्ट्रॉल से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए केले के छिलके को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और रात में सोने से पहले गीले वाले हिस्सों को धब्बों वाली जगह पर लगाइए और टेप या फिर बैंडेड की मदद से चिपका लीजिए इसे। रात भर ऐसे ही सोइए और सुबह टेप को निकाल दीजिए।
दो से तीन दिन ऐसा करने से आपके दाग कम होने लग जाएंगे। प्याज का रस लगाने से भी आंखों के पास जमा कोलेस्ट्रॉल को हटाया जा सकता है। इसके लिए एक छोटे साइज़ का प्याज काटें और इसे फिर पीस लीजिए। अब किसी सूती कपड़े में या फिर छन्नी की मदद से इस प्याज का रस निचोड़ लीजिए। इस रस में थोड़ा सा नमक मिला लीजिए और रात भर के लिए इसे छोड़ दीजिए। सुबह उठने के बाद इस रस को अपनी आंखों के आसपास जमा दाग धब्बों पर लगाइए, इससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।